ग्रिकेट की इंसाइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बेल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें क्रिकेट की एक्स्क्लूसिव खबरें दुनिया भर के फैंस की नजर 16 जून को होने वाले महा मुकाबले पर है जिस दिन मैंचेस्टर के मैदान में दुनिया की सबसे दो ताकतवर टीम आमने सामने होगी भारत पाकिस्तान मुकाबले का इंदिजार सिर्फ दोनों देशों के फैंस को ही नहीं बलकि इस होट मैच का इंदिजार हर किसी को है मगर इन दिनों सोशल मीडिया पर मैच को लेकर तरह तरह की अफ़ाय फैलाई जा रही है कहा जा रहा है कि मैच रद्ध हो चुका है कहा तो ये तक जा रहा है कि मौसम विशेशक्यों ने मैंचेस्टर में 16 जून को 20 बारिश की आशंगा जताई है वैसे ये सच है कि वर्ल कप 2019 में बारिश की वज़े से पहले ही तीन मैच रद्ध हो चुके है मंगरवार को श्रिलंका का मैच बिना एक भी बॉल फे के रद्ध कर दिया गया इससे पहले पाकिस्तान और श्रिलंका का मैच भी बारिश की भेट चड़ गया था वहीं बांगलादेश और श्रिलंका के मैच को भी बारिश ने बुरी तरद हो दिया था तो इसी वज़े से सोशल मीडिया पर अफवाओ का बाजार गर्म है और कहा जा रहा है कि बारिश की वर्जे से भारत और पाकिस्तान का मैच भी रद कर दिया जाएगा मगर BBC वर्ड और इंग्लेंड के मौसम विभाग ने इस सारी अफवाओ को दरकिनार कर दिया है और 16 जून को बारिश नहीं होने की बात कही है मौसम रिपोर्ट में साफ कहा गया है कि 16 तारी को मैंचेस्टर में बारिश के आसार दूर दूर तक नहीं है हाँ हो सकता है कि भारत बनाम न्यूजिलेंड मैच में बारिश थोड़ी सी दखल दे दे मगर भारत पाकिस्तान महा मुकाबले में बारिश विलन नहीं बनेगी इसलिए अफवाओ पर कतई भी ध्यान न दे फ्लेम मीडिया रिपोर्ट